नमस्कार दोस्तों, UPVC Windows training series में आज हम आपको बताएंगे टू ट्रैक के बारे में। ये टू ट्रैक का फ्रेम है मेरे सामने, है ना, और इसमें हमने एक में एल्यूमिनियम रॉड लगा रखी है। और ये टू ट्रैक का फ्रेम कहाँ पे यूज़ होता है, जहाँ पे थ्री ट्रैक का नहीं कर रहे हैं, टू ट्रैक का क्यों करते हैं? तो जैसा आपको पता है कि अगर आपकी साइट पे एसी ही यूज़ होना है तो आपको जाली वाली विंडो नहीं चाहिए, आपके सिर्फ दो ग्लास की विंडो होंगी, तो वहाँ थ्री ट्रैक की जगह टू ट्रैक में आप लोग पैसे सेव कर सकते हैं। और अब हम इस फ्रेम के बारे में डिटेल आपको बताएंगे। तो और आप जब इसकी स्पेसिफिकेशन देखेंगे, क्योंकि हम लोग हमारे लिए जो टू ट्रैक यूज़ करते हैं प्रोफाइल, उसके बारे में बताएंगे, पर सेम चीज़ें हैं, आप जिस भी प्रोफाइल में काम कर रहे हो तो आपको पता होगा कि स्पेसिफिकेशन में क्या देखना है और इसका इन्वेंट्री मैनेजमेंट और इसका वेट कैलकुलेशन में विंडो के क्या-क्या चीज़ें लेनी है। तो जब हम इसको देखते हैं हमारी प्रोफाइल के स्पेसिफिकेशन में, तो ये देखिए यहाँ पे ये TC61 नाम से है और ये 1.205 kg per meter है। और यहाँ पे देखिए आप, ये 60 है और बीच में इसके 62 mm है और एक बैग में 4 पीसेज होते हैं और इसको हमारे स्पेसिफिकेशन में TC60-1 कहते हैं, जो प्रोफाइल हम लोग यूज़ करते हैं। आप लोग भी जो प्रोफाइल यूज़ करते होंगे वहाँ पे इसी टाइप के नंबर्स आपको मिलेंगे। और एक इसका दूसरा वेरिएंट भी आता है हमारे यहाँ, जिसको TC60-1C कहते हैं, और इसमें भी 4 पीसेज हैं, दोनों में 4 4 पीसेज हैं। हल्का सा इसके देखिए, ये 1.205 kg per meter है और ये 1.15 kg per meter है। सिर्फ इतना सा डिफरेंस है। ये आपको डिसाइड करना है कि कितनी बड़ी आपकी विंडो है या कितना बड़ा डोर सैस है, उसमें आपका सैस कितना लग रहा है, उसके बेस पे आप इन दोनों का सिलेक्शन करेंगे। तो जब हम इसकी बात करते हैं कि इन्वेंट्री मैनेजमेंट के लिए आपके पास जैसे इस टाइप के बैग्स आएंगे इसके, है ना, और आपको पता है ये हर एक बैग में 5.85 मीटर आ, या 20 फीट कह लीजिए, 20 फीट लंबी छड़ है, एक यूनिट 20 फीट की है। तो जब हम TC61 के लिए निकालते हैं या 1C के लिए निकालते हैं, क्योंकि 1C के लिए फार्मूले में 1.15 लेना है और TC61 के लिए 1.205 लेना है, तो इसको 5.85 से मल्टीप्लाई करेंगे 1.205 को 5.85 से, तो ये आएगा 7.04 kg। तो आपका इन्वेंट्री कैलकुलेशन में अगर आपका एक पीस बचा हुआ है तो वो सात किलो, सात दशमलव जीरो चार किलो का होगा। और एक बैग में 4 पीसेज हैं तो बैग आपका 28.19 kg का होगा, 28.19। तो ये इन्वेंट्री मैनेजमेंट के लिए नंबर हो गया आपके। और ऐसे ही ये नंबर आप TC60-1C के लिए भी निकाल सकते हैं। ये एग्जांपल हमारी प्रोफाइल के लिए है, आप जो भी प्रोफाइल यूज़ करें इसी टाइप से आपको इन्वेंट्री मैनेजमेंट या वेट कैलकुलेशन में आपको निकालना है अपने नंबर्स देख के। तो तरीका यही होगा, प्रोफाइल कोई भी हो।
और अब जब हम देखें इसको कि विंडो के वेट कैलकुलेशन में, जैसे कि हमारा एक यूट्यूब वीडियो है how to calculate weight of UPVC window, अगर उस उसके हिसाब से आप वेट निकाल रहे हैं विंडो का, तो इसमें 1.205 kg per meter तो प्रोफाइल का वेट आ गया, और जीआई का वेट आप लेंगे इसमें 0.65 kg पर मीटर वाली जीआई का वेट होता है जो 1.2 mm मोटी होती है। तो टोटल वेट आ गया 1.855 kg पर मीटर, मतलब एक मीटर विंडो के फ्रेम का, अगर फ्रेम दो बाय दो मीटर की विंडो है तो ये इंटू टू हो जाएगा एक साइड का, है ना। तो ये 1.85 किलो होगा एक मीटर का, जहाँ पे ये वाले आपका फ्रेम यूज़ किया है। तो हाँ, हमने टू ट्रैक जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है थ्री ट्रैक के बाद, उसके बारे में बताया। और ऐसी हमारी वीडियो सीरीज़ में आपको फिक्स के बारे में और थ्री ट्रैक के बारे में, इनके अलग अलग साइज़ के बारे में, और ये वीडियोस जैसे कि हम पहले बताते हैं आपको इसलिए हैं कि जब हम इनके इसके बेस पे आपका ग्लास साइज़ और आपका रोलर कौन सा यूज़ करना है या आपका sash size निकालेंगे तो आपको आइडिया होगा। क्योंकि जब भी आप विंडो की माप लेके आएंगे तो कस्टमर के वहाँ जिस एरिया जो स्पेस एलोकेटेड है विंडो के लिए वो लेके आएंगे, उसके बाद आपको ये कितना काटना है ये डिसाइड करना पड़ेगा, है। तो उसमें ये आपको हेल्प करेगा ये वाले वीडियो। बाकी आपके कोई क्वेश्चंस होंगे तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।